Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, बहुत सारी प्रॉब्लम्स की वजह से ये वाला जो क्लास है ये थोड़ा सा डिले हो पाया, ये वा-, ये वाला सेगमेंट थोड़ा डिले हो पाया, पर कोई बात नहीं है। आप लोग फिलहाल अभी मुझसे जुड़ चुके हैं तो आप सभी प्यारे बच्चों को नमस्कार है, राधे राधे है। और अब हम पढ़ने वाले हैं क्या, हम लोग जनवरी से लेकर और अब तक के बहुत ही इंपॉर्टेंट 300 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जानने वाले हैं। तो आप बने रहे मेरे साथ में, ध्यान से मन लगा के सुनिएगा, मजा आएगा आप लोगों को इस क्लास के अंदर, समझ के भी मजा आएगा। करना क्या है आपको, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल पे पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना है। नमस्ते प्यारे बच्चों, नमस्ते कृष्ण चौधरी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करें हम लोग। तो पहला क्वेश्चन आपका है कि हाल ही में किस देश ने अपने राष्ट्रगान में एक शब्द को बदल दिया है? ऐसा कौन सा देश है जिसने अपने राष्ट्रगान में यानी कि अपने नेशनल एंथम के अंदर जो है एक वर्ड को बदला है? तो इस देश का नाम है प्यारे बच्चों ऑस्ट्रेलिया, यानी कि बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पे हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है आपका, ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया ने अपने राष्ट्रगान में एक वर्ड को बदला। क्या किया सर? पहले ये वर्ड होता था for we are young and free, पहले ये वर्ड था, अब ये हो गया है for we are one and free, इतना कर दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया द्वारा ऐसा किया गया है, इस बात को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका क्या हो, उससे पहले आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में पता होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री का नाम स्कॉट मॉरिसन है और ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर देना गुरु, ठीक है। लव यू गुरुजी, रात भी बहुत मजा आया था, thank you so much Harish ji, ठीक है, धन्यवाद। अभी भी बहुत मजा आने वाला है, बस इस मजे को बरकरार रखने के लिए आप प्लीज अपने दोस्तों तक इस क्लास को पहुंचा दीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। बहुत मजा आता है गुरुजी आपकी क्लास में, थैंक यू प्यारे सर जी, ठीक है बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद। अगला सवाल हमारा क्या हो, अगला सवाल है किस देश के प्रतिष्ठित गायक गैरी मार्सडन का 78 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? गैरी मार्सडन का 78 साल की उम्र में निधन हुआ है। ये कौन से देश के, इस देश का नाम है डियर इंग्लैंड। इंग्लैंड के हैं गैरी मार्सडन और इनका 78 साल की उम्र में निधन हो गया। इस पॉइंट को आप लोग यहां से याद कर लीजिएगा। अच्छा सर, इनका नाम हम क्यों पढ़ रहे हैं? इनका नाम हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये फुटबॉल क्लब के anthem you will never walk alone, इसके लिए इनको जाना जाता है। ये अब इस दुनिया में नहीं रहे, ठीक है। इनके कई सारे फेमस गाने हैं, जैसे एग्जांपल से देखा जाए इनका I am the one, it's gonna be all right, ferry ferry cross the Mersey, अच्छा, don't let the sun catch you crying, ये बहुत ही हिट वाले सॉन्ग हैं इनके और ये काफी फेमस गाने रहे थे, तभी ये मरे हैं, मरे मतलब तभी ये मरने पे हम लोग सवाल पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, तभी ये मरे नहीं है, ठीक है, इनके मरने पे तभी हम लोग ये सवाल पढ़ रहे हैं। ये इंग्लैंड के हैं तो आप मैप में इंग्लैंड को देखिएगा। बहुत ही गजब की बात अगर मैं आपको कहना चाहूं कि ये वाला जो ऊपर वाला इलाका है आपका, ये है स्कॉटलैंड का इलाका है, ये ऊपर वाला आधा इलाका स्कॉटलैंड है। ये ऑरेंज दिख रहा है आपको, ये सारा का सारा इंग्लैंड हुआ। ये वाला इलाका जो है ना आपका, इसको आप लोग कहने वाले हो वेल्स कहने वाले हो। तो स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स तीनों को मिला दोगे तो आप लोग एक नाम देने वाले हो, और इस नाम का क्या नाम होगा, ब्रिटेन होने वाला है ये नाम आपका। स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, इन तीनों को अगर मिलाओगे तो आपका क्या कहलाएगा, तो इसको आप लोग ब्रिटेन कहने वाले हो। अगर मैं आपसे कहता कि यूके किसे कहते हैं, यानी कि यूनाइटेड किंगडम किसे कहते हैं, तो यूके कहने वाले हैं स्कॉटलैंड को, इंग्लैंड को, वेल्स को, और प्लस में जो है आपका इधर का इतना सा इलाका होगा, इसको नॉर्दर्न आयरलैंड बोलेंगे। तो नॉर्थ आयरलैंड हुआ, स्कॉटलैंड हुआ, इंग्लैंड हुआ और वेल्स हुआ। इन सभी को अगर हम लोग मिला देते हैं तो ये आपका क्या रहने वाला है, ये रहेगा हमारा कौन सा, इस इलाके को आप लोग यूके कहने वाले हो। गुरुजी कंप्यूटर आपने इतना अच्छा करा दिया कि पेपर के लिए बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस है कंप्यूटर सेक्शन को लेके। थैंक यू राजीव जी, बहुत बहुत धन्यवाद डियर आपका, ठीक है। और आज रात की एक क्लास और होगी, ठीक है, राजीव, हरीश, संदीप, ठीक है, बता देता हूँ आपको। आज शाम को 6 बजे से लेके और 10 बजे तक तो आपको एक सर पढ़ाने वाले हैं, सोनू सर, जो आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी ऐसे ऐसे एमसीक्यू करवाएंगे। और 10 बजे से लेके और आगे मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, अगेन आपके इंपॉर्टेंट कंप्यूटर के एमसीक्यू भी होंगे, उसमें साइंस के होंगे, कुछ हरियाणा के करंट अफेयर इंपॉर्टेंट होंगे, कुछ उसके अंदर आपके जो है ना वो आ, कंप्यूटर हरियाणा, हरियाणा जीके का हो गया, करंट अफेयर हो गया, साइंस हो गया, ये सारी क्लासेस मैं आपके लेने वाला हूँ आज रात को, ठीक है। चलो आगे बढ़े हम लोग। अगला क्वेश्चन होगा कि विश्व ब्रेल दिवस, वर्ल्ड ब्रेल डे जो है ना, ये किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व ब्रेल दिवस जो है ना, ये मनाया जाता है प्यारे बच्चों आपका हर साल 4 जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं। इसे कौन से व्यक्ति के जन्म दिवस पे मनाते हैं? ये लुई ब्रेल के जन्मदिन पे मनाया जाता है। क्या है ये बेसिकली? ये एक्चुअली है कि दिव्यांगजन जिनको दिखाई नहीं देता उनके लिए लिपि है एक प्रकार की। इसका उद्देश्य बस इतना है कि दृष्टि बाधित लोग जिनको दिखाई नहीं देता उनको जो है ना पढ़ाने के लिए लिपि तैयार की गई है। दुनिया भर में एक आंकड़ा है, संयुक्त राष्ट्र के अगर अकॉर्डिंग लेके चलें तो उनतालीस मिलियन लोग ऐसे हैं जो देख नहीं सकते हैं पूरी दुनिया भर में। दो सौ तिरपन मिलियन लोग ऐसे हैं जिनको कोई ना कोई जो है ना आंखों का प्रॉब्लम है, चाहे वो देख नहीं सकते या कोई आंखों की कोई बीमारी कह दीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये बात आप लोग यहां से याद कर लीजिएगा डियर, ठीक है। अगला सवाल आपका क्या होगा, फटाफट आंसर देते रहिएगा आप लोग सवालों के।
अखिल भारतीय शतरंज महासंघ के नए अध्यक्ष निम्न में से कौन बनाए गए हैं? अखिल भारतीय शतरंज महासंघ के यानी कि ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। इनका नाम है प्यारे बच्चों डॉक्टर संजय कपूर। बी वाला ऑप्शन जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। डॉक्टर संजय कपूर को बनाया गया है, अखिल भारतीय महासंघ के अध्यक्ष बनाए गए हैं, ठीक है ना। ये पहली बार कोई ऐसे व्यक्ति है जो यूपी से अध्यक्ष चुने गए हैं, इस बात को भी आप लोग यहाँ से याद करिएगा। यूपी की बात करता हूं तो यूपी के गवर्नर का नाम आनंदीबेन पटेल है। यूपी की पॉपुलेशन 20.42 करोड़ है, कैपिटल लखनऊ है और योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री है। इस बात को भी आप लोग याद करके चलिएगा। अगला सवाल आपका क्या कहता है कि निम्न में से कौन सा खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड, निम्न में से कौन सा खिलाड़ी टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए 7000 रन बनाने वाला तीसरा खिलाड़ी बन गया है? टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए 7000 रन बनाने वाले जो है ना, इसमें 7000 रन बनाने वाला तीसरा खिलाड़ी बन गया है। इनका नाम होगा केन विलियमसन, यानी कि ए वाला ऑप्शन जो है हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। केन विलियमसन बने हैं, ठीक है जी। अच्छा, इनसे पहले ऐसा कौन थे सर? ये तीसरे बने तो पहले दो और होंगे। हाँ जी, एक तो है रोस टेलर है और एक पूर्व कप्तान है स्टीफन फ्लेमिंग। ये दोनों ऑलरेडी ऐसा कर चुके हैं, अब केन विलियमसन ने ऐसा किया है, इस बात को आप याद रख लीजिएगा डियर, ठीक है ना। अच्छा सर, अगला सवाल क्या हो, उससे पहले आपको न्यूजीलैंड के बारे में पता हो तो न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? न्यूजीलैंड की कैपिटल आपकी वेलिंगटन है। यहाँ की प्रधानमंत्री का नाम जेसिंडा आर्डर्न है, ये बात भी आप याद रख लीजिएगा डियर, ठीक है। चलो जी, अगला सवाल हमारा क्या रहने वाला है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? कौन सा ऐसा राज्य है जिसने स्वर्ण पदक जीतने पर तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की है? तो तीन करोड़ रुपए देने की घोषणा की है प्यारे बच्चों राजस्थान राज्य ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन जो है हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अगर आप राजस्थान की बात करते हैं तो पहले इसमें कितने मिलते थे? पहले मिलते थे पिचहत्तर लाख रुपए। पिचहत्तर लाख की बजाय अब मिलेंगे कितने? तीन करोड़ मिलेंगे। अच्छा, रजत पदक कोई जीत के आता तो पहले मिलते थे उसको पचास लाख, अब मिलने वाले हैं उसको दो करोड़ रुपए। कांस्य पदक कोई जीत के आता तो पहले उसको मिलते थे तीस लाख, अब मिलने वाले हैं उसको एक करोड़ रुपए। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर लेना डियर, ठीक है। चलो जी, ठीक है, आ, अगला सवाल हमारा क्या होगा भाई साहब? ये हरियाणा करंट अफेयर की थी, नहीं ये हरियाणा करंट अफेयर की नहीं थी डियर, ये नेशनल करंट अफेयर की कही थी मैंने, हरियाणा की तो मैंने बात ही नहीं करी, ठीक है। ठीक है, अगला सवाल क्या होने वाला है आपका? राजस्थान की बात करो तो राजस्थान के मुख्यमंत्री का नाम अशोक गहलोत है। राजस्थान के जो रा, आपके राज्यपाल है उनका नाम कलराज मिश्र है और एरिया कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है।
राजधानी जयपुर है। जयपुर को आप लोग एक्चुअली क्या कहते हैं? जयपुर को आप लोग पिंक सिटी के नाम से पुकारा करते हैं, याद रखिएगा पिंक सिटी कहते हैं इसे हम लोग, ठीक है। इसी को ही आप लोग पिंक सिटी कहते हो। और राजस्थान के अंदर एक जोधपुर शहर पड़ता है, जोधपुर को आप लोग कहते हो ब्लू सिटी कहा करते हो, या आप लोग जोधपुर को जो है वो सन सिटी भी कहा करते हो, ब्लू सिटी भी कहते हो, सन सिटी भी कहते हो। राजस्थान में एक उदयपुर भी पड़ता है, उदयपुर को व्हाइट सिटी या सिल्वर सिटी के नाम से भी पुकारा करते हैं हम लोग। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर देना गुरुजी, ठीक है। सर ये वेटिंग में थी ना दो तीन दिन से। हाँ बेटा ये वेटिंग में चल रही थी क्लास, आज इसका वेट पूरा हुआ है, आज इस क्लास को मैं ले रहा हूँ और ये क्लास नेशनल करंट अफेयर की थी आपकी, ठीक है। किस देश ने हाल ही में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए मलाला यूसुफई अधिनियम पारित किया है? मलाला यूसुफई अधिनियम पारित करने वाला है, ठीक है ना। तो इसका आंसर रहेगा आपका अमेरिका, यानी कि सी ऑप्शन इसका हमारा ठीक रहेगा। सर इस अधिनियम का मतलब क्या है? इस अधिनियम का मतलब है कि United State Agency for International Development, United State Agency for International Development जिसको आप यूएसएआईडी कहते हो, इसके द्वारा पाकिस्तानी महिलाओं को कम से कम 50% छात्रवृत्ति दी जाएगी, यानी कि स्कॉलरशिप दी जाएगी। और स्कॉलरशिप के माध्यम से गर्ल्स को जो है पढ़ाने का उद्देश्य है, पाकिस्तान की एजुकेशन में सुधार लाना ही इसका उद्देश्य है और इसमें कुछ है नहीं आपका। तो पाकिस्तानी महिलाओं के लिए मलाला यूसुफई अधिनियम का मतलब ये है कि उनको स्कॉलरशिप देकर उनको पढ़ाया जाए। पढ़ाने से क्या होगा, उनके पाकिस्तान देश की जो है शिक्षा में सुधार लाना सीधा सीधा उद्देश्य है। अगर आपने बात की है यूनाइटेड स्टेट एजेंसी की, तो इसका हेडक्वार्टर पड़ता है वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में। इसकी स्थापना की थी जॉन एफ कैनेडी में, कैनेडी ने, और इसकी स्थापना हुई कब है? 3 नवंबर 1961 को जो है ना इसकी स्थापना हुई है। इस पॉइंट को भी आप लोग याद कर लेना डियर, ठीक है जी। आ, अगला सवाल हमारा क्या रहेगा, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन है, उससे पहले हमें अमेरिका के बारे में बात करनी है। तो अमेरिका के राष्ट्रपति का नाम जो बाइडन है। अमेरिका की कैपिटल वॉशिंगटन डीसी है, डायलिंग कोड प्लस वन है और पॉपुलेशन कितनी है? 32.82 करोड़ है। करेंसी क्या है? यानी कि अमेरिकी डॉलर यहाँ की करेंसी है। मैंने पाकिस्तानी महिलाओं की बात की तो पाकिस्तान देश के बारे में बात करें तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री का नाम इमरान खान है। यहाँ की राजधानी इस्लामाबाद है। यहाँ की पॉपुलेशन 21.66 करोड़ है। करेंसी यहाँ की पाकिस्तानी रुपी है और यहाँ के राष्ट्रपति का नाम आरिफ अलवी है। ये बात भी आप लोग यहाँ से याद कर लीजिएगा डियर, ठीक है। चलो जी अगला सवाल हमारा क्या रहने वाला है, ठीक है। धन्यवाद बिट्टू जी आपका भी, ठीक है। राम राम गुरु जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे लिए इतनी मेहनत करते हैं, थैंक यू सर, ठीक है आपका भी। आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में जो है इनमें से नियुक्त किया गया है अरूप कुमार गोस्वामी को, यानी कि डी वाला ऑप्शन जो है हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। किसी भी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करने का काम राज्यपाल का होता है, ठीक है। तो राज्यपाल आंध्र प्रदेश के कौन है? उनका नाम है विश्वभूषण हरिचंदन, ये याद रखिएगा। और इन्होंने जो है ना न्यायमूर्ति गोस्वामी को जो है उनकी पद की शपथ दिलवाई है, ये बात भी आप याद रखना, ठीक है।
अच्छा, न्यायमूर्ति गोस्वामी जो इससे पहले किस राज्य के उच्च जो है न्यायाधीश रह चुके थे या मुख्य न्यायाधीश रह चुके थे? तो आंसर रहेगा सिक्किम। सिक्किम के ये रह चुके थे। इस पॉइंट को अभी आप लोग याद कर लेना डियर, ठीक है। अगला सवाल आपका क्या, उससे पहले आंध्र प्रदेश के बारे में बात करें। यहाँ के गवर्नर का नाम क्या है? विश्वभूषण हरिचंद्रन है। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी है। और पॉपुलेशन कितनी है? 4.94 करोड़ जो है यहाँ की पॉपुलेशन है। इस बात को भी आप याद रखिएगा। अगला सवाल है कि हाल ही में किसने भारतीय सेना की मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक का कार्यभार संभाला है? तो अभी हाल ही में मानवाधिकार सेल, यानी कि आप लोगों का जो ये तो हिंदी में गलत गलत है, ठीक है, इंग्लिश में मतलब गलत ट्रांसलेशन है। मानवाधिकार सेल के प्रथम अतिरिक्त महानिदेशक जो बने हैं ना, इनका नाम क्या है डियर? इनका नाम है मेजर जनरल गौतम चौहान, यानी कि ए ऑप्शन इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है, ठीक है। अगला सवाल हमारा क्या रहने वाला है? अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय योजना लागू की है? कौन सा ऐसा राज्य है जिसने किसान सूर्योदय योजना लागू की है? तो किसान सूर्योदय योजना लागू करने वाला राज्य का नाम है डियर गुजरात। गुजरात ने ऐसा किया है। सर गुजरात ने ऐसा किया है, इसका मतलब क्या है? इससे योजना का मतलब, इस योजना का मतलब है 2023 तक ये योजना चलने वाली है। किसानों को जो है अगर ट्यूबवेल के लिए लाइट दे दी जाए, प्रॉपर टाइम से ज्यादा लाइट दे दी जाए, तो इसका मतलब ये होगा कि वो बहुत ज्यादा एफिशिएंसी ले सकते हैं अपने खेतों से। इसी करके ये योजना जो है स्टार्ट की गई है, किसान सूर्योदय योजना। इसमें सुबह पांच बजे से रात नौ बजे तक जो है ना रेगुलर बिजली मिलने वाली है किसानों को, ताकि वो अपने खेतों में पानी जो है वो लगा सके। इस पॉइंट को भी आप लोग यहाँ से याद कर लीजिएगा। गुजरात के बारे में बात करते हो तो गुजरात की तटीय सीमा सभी राज्यों में सबसे ज्यादा है, 1206 किलोमीटर के आसपास तकरीबन, ठीक है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, गवर्नर का नाम आचार्य देवव्रत है, पॉपुलेशन 6.27 करोड़ है और यहाँ के चीफ मिनिस्टर का नाम विजय भाई रूपाणी है। इस बात को भी आप याद रखिएगा, विजय भाई रूपाणी, ठीक है। अगला सवाल होगा कि हाल ही में किस देश ने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? कौन सा ऐसा देश है जिसने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? इस देश ने अब डेथ पेनल्टी जो है ना वो बैन कर दिया है। डेथ पेनल्टी को जो बैन करने वाला देश है कजाकिस्तान, यानी कि ए ऑप्शन जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। कजाकिस्तान के राष्ट्रपति का नाम है कासिम जोमार टोकेओ, कासिम जोमार टोकेओ। और ये क्षेत्रफल के आधार पे दुनिया का सबसे बड़ा नौवां देश है आपका, मतलब नाइन्थ नंबर पोजीशन पे इसका नाम आता है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। कजाकिस्तान एक ऐसा देश है जिसकी जलवायु बड़ी कठोर है, सर्दियों में बेहद सर्दी पड़ती है, गर्मियों में बेहद गर्मी पड़ती है। इसको आप महाद्वीपीय जलवायु कहा करते हैं, याद रखना आप लोग। आप कजाकिस्तान की बात करते हैं तो पहले इसकी राजधानी अस्ताना हुआ करती थी, ठीक है, लेकिन अब इसकी राजधानी नूर सुल्तान है। कजाकिस्तानी टेंगे यहाँ की करेंसी है, पॉपुलेशन 1.85 करोड़ है और यहाँ के राष्ट्रपति मैंने बता ही दिया है आपको अभी, जोमार्त।
प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाते हैं? प्रवासी भारतीय दिवस हर साल मनाया जाता है आपका प्यारे बच्चों, कब मनाते हैं? 9 जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं, यानी कि डी वाला ऑप्शन जो है इसका हमारा ठीक रहेगा। पहली बार ये साल 2003 में मनाया गया था। 9 जनवरी 2015 को गांधी जी जो है वो दक्षिण अफ्रीका से वकालत करके भारत लौटे थे, इसी करके आप लोग मना रहे हैं ये वाला दिवस। हेमा कोहली निम्न में से किस राज्य के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है? हेमा कोहली जो है ना वो चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है कौन से राज्य की? इस राज्य का नाम है प्यारे बच्चों तेलंगाना, ठीक है ना। और ये ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला भी है, ये याद रखिएगा। मतलब भारत के अंदर वर्तमान में 25 हाई कोर्ट है और 25 हाई कोर्ट के अंदर से एकमात्र ऐसा हाई कोर्ट है जिसकी मुख्य न्यायाधीश कौन है, याद रख लेना है आप लोगों को, अच्छे से याद रख लेना है, ठीक है ना। हेमा है। गुरुजी आपका कंप्यूटर कोर्स और कल आपकी 4 आवर्स की क्लास, इसके लिए आपको कुछ कहना चाहता हूँ गुरुजी। Better than a thousand days delight study is one day with great teacher. <laughs> हो, thank you so much dear, मेरे लिए बहुत बहुत वैल्यूएबल था आपका, ठीक है ना। ठीक है, चलो जी आगे बढ़े हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है डियर, ठीक है। तो भारत के 25 हाई कोर्ट में से वर्तमान में एक अकेली महिला मुख्य न्यायाधीश है, उनका नाम आप लोगों को मैंने बता दिया, हिमा कोहली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका क्या रहने वाला है डियर, अगला क्वेश्चन, ठीक है, आ, ये तो आप छोड़िएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए आप, तब तक पानी पी लेता हूं मैं। विश्व हिंदी दिवस निम्न में से कब मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड हिंदी डे कब मनाते हैं हम लोग? तो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है प्यारे बच्चों 10 जनवरी को मनाते हैं। देखिएगा, एक तो होता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस, ठीक है ना। राष्ट्रीय हिंदी दिवस की अगर बात की जाए आपकी तो वो मनाया जाता है 14 सितंबर को। लेकिन अगर अंतरराष्ट्रीय की बात कर रहे हो आप लोग, वर्ल्ड हिंदी डे की बात कर रहे हो तो 10 जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं हम लोग। 10 जनवरी 1975 को यह दिवस जो है वो पहली बार मनाया गया था, इस बात को भी आप याद रखना। उस बार, उस साल में जो है ना पहली बार 1975 में क्या हुआ था, 1975 में एक हिंदी सम्मेलन हो रहा था, उस टाइम पे अध्यक्षता की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र, इंदिरा गांधी ने, ठीक है। अभी नरेंद्र मोदी है, उस टाइम पे जो है इंदिरा गांधी थी, और तब से जो है ये वाला दिवस हम लोग मना ही रहे हैं। कौन सा भारतीय बल्लेबाज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सभी प्रारूपों में 100 छक्के लगाने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी बन गया है, ठीक है ना। 100 छक्के लगाने वाला विश्व का पहला खिलाड़ी बना है। इस बच्चे का नाम क्या है, इस खिलाड़ी का नाम है रोहित शर्मा, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो है हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। एक देश के खिलाफ सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले वेस्ट इंडीज के सलामी बल्लेबाज क्रिस गेल सबसे आगे हैं, और जिन्होंने 130 छक्के इंग्लैंड के लिए लगाए हैं, इन्होंने टोटल 100 छक्के लगा दिए, पास ही पहुंचना पहुंच गए हैं ये, ये बात भी आप याद रखना। क्रिस गेल और रोहित शर्मा ही ऐसे बल्लेबाज जिन्होंने एक देश के खिलाफ 100 या 100 से ज्यादा छक्के जो है ना लगाने का प्रयास किया है, ठीक है।
चलो जी, अगला सवाल आपका क्या रहने वाला है कि अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन ने निम्न में से किसे सीआईए सीआईए का निदेशक नियुक्त किया है? सीआईए का निदेशक किसे नियुक्त किया है? हर्षवर्धन श्रृंखला को, अहमद जावेद को, विलियम बर्न्स को या टेरी ब्रांस्टेड को? तो इसमें से सही आंसर क्या रहने वाला है डियर? इसका सही आंसर रहेगा विलियम बर्न्स, यानी कि सी ऑप्शन जो है इसका हमारा वो बिल्कुल ठीक रहने वाला है, याद रखना आप लोग, ठीक है ना। थैंक यू जी, thank you so much. America के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन ने विलियम बर्न्स को जो है सीआईए का निदेशक नियुक्त किया है अभी हाल ही में, इस बात को आप याद रखना। अगला सवाल है आपका, उससे पहले सीआईए यानी कि सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी जो है ना, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? उसका हेडक्वार्टर आपका अमेरिका में, उसके फाउंडर हेनरी एस है और उसकी स्थापना 18 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी, याद रखना। अच्छा प्यारे बच्चों, मैं आपको बता देता हूँ, फिलहाल मैं आप लोगों को जो है इस वाले सेशन के अंदर जो है ना आ, टोटल आपका इंपॉर्टेंट जो है ना तीस एमसीक्यू है ये, या यूं कहिएगा तीस से पता नहीं पैंतीस एमसीक्यू है इस सेशन के अंदर, वो आपको पढ़ाने वाला हूँ। बाकी की क्लास जो है ना आप लोगों को मैं आज रात को लेने वाला हूँ, ठीक है ना। बाकी क्लास आज रात की होने वाली है, तो फिलहाल ये छोटा सा सेशन है, इसको आप लोग एंजॉय कर लीजिएगा। उसके बाद में बाकी का पार्ट आप देखिएगा मुझसे, आप रात में पढ़िएगा, रात को जो है ना क्लास लेके हाजिर होऊंगा प्यारे बच्चों, उसमें पढ़ाऊंगा आपको फिर मैं बाकी। आज शाम को वैसे छः बजे क्लास स्टार्ट हो रही है Star IQ पे, छः से लेके और नौ या दस बजे तक जो है एक टीचर आपको पढ़ाएंगे दूसरे, और दस बजे, साढ़े नौ या दस बजे मैं कमान संभालूंगा। उसके बाद तो पता ही है आप लोगों को, हम लोग मजे से पढ़ाई करेंगे करेंगे, है ना। तो राष्ट्रीय युवा दिवस निम्न में से किस दिन मनाते हैं आप लोग? तो राष्ट्रीय युवा दिवस प्यारे बच्चों हर साल मनाया जाता है, बारह जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं, इस बात को आपको याद रखना। हाँ जी, इनका पीडीएफ मिल जाएगा, कहाँ पे मिलेगा? मेरे टेलीग्राम चैनल पे पहुंच जाना, Star IQ एप्लीकेशन पे, ठीक है ना। Star IQ Education के नाम से गूगल प्ले स्टोर पे भी एप्लीकेशन है, वहां पे भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। अगला सवाल क्या होगा कि वन प्लैनेट समिट इस साल कब आयोजित की गई थी? वन प्लैनेट समिट जो है इस साल आयोजित की गई थी प्यारे बच्चों, कब आयोजित की गई थी आपकी? ग्यारह जनवरी को, ठीक है ना। पृथ्वी को बचाने के लिए ऐसा किया गया था, याद रखना, ग्यारह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को की गई थी ये। और अगला सवाल है कि भारतीय सेना दिवस कब मनाते हैं? सबको पता होना चाहिए, भारतीय सेना दिवस यानी कि इंडियन आर्मी डे जो है ना, ये हर साल मनाया जाता है आपका पंद्रह जनवरी को। क्यों मनाते हैं? क्योंकि जनरल एम करियप्पा, करियप्पा सेना के पहले कमांडर इन चीफ थे, इन्होंने पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ उनचास में सर फ्रांसिस बूचर से प्रभार लिया था, इसी करके आप पंद्रह जनवरी को जो है भारतीय सेना दिवस। और चौदह जनवरी को आप मनाया करते हैं कौन सा आप मनाते हैं को एक दिवस भूतपूर्व सेना दिवस, मतलब एक्स आर्मी डे, ये रिटायर्ड हुए थे उसी दिन ही। गुजरात सरकार ने एक नीति लागू की है, उस नीति का नाम क्या है? तो गुजरात सरकार ने एक नीति लागू की है, इसका नाम है आपका क्या? नई पर्यटन नीति, यानी कि डी ऑप्शन सही रहेगा। अपने राज्य के अंदर जो है पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, अपने राज्य का राजस्व बढ़ाने के लिए नई पर्यटन नीति यानी कि न्यू टूरिज्म पॉलिसी जो है लागू की है। और इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक जो है ना ये वाली योजना लागू रहने वाली है। इससे होगा क्या? इससे गुजरात का ease of doing business ranking जो है ना वो भी सुधर जाएगा।
गुजरात के बारे में तो अभी बताया था मैंने आपको। भारत सरकार ने किस देश में मनीष चौहान को नया राजदूत नियुक्त किया है? तो भारत सरकार ने जो है ना अभी रिसेंटली जो है पुर्तगाल के अंदर, ठीक है ना, पुर्तगाल के अंदर मनीष चौहान को नया राजदूत बनाया। ये भारतीय विदेश सेवा के 1984 बैच के जो है ना वो अधिकारी है मनीष चौहान। इससे पहले ये मंत्रालय में संयुक्त के पद पे जो है वो रह चुके थे। अगला सवाल है कि पद्म विभूषण से सम्मानित किस महान शास्त्रीय गायक का 89 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो जनवरी 2021 में एक हीरा खो दिया था हम लोगों ने। इस हीरे का नाम आप सभी को पता होना चाहिए, गुलाम मुस्तफ़ा खान, ठीक है ना। 17 जनवरी 2021 को जो है ना इनका निधन हो गया, गुलाम मुस्तफ़ा खान, याद रखिएगा। 89 के ये थे आपके। भारत सरकार ने पद्म भूषण और पद्म विभूषण से जो है ना इसे सम्मानित किया था, ये याद रखना आप लोग। अमेरिका की भावी प्रथम महिला जिल बाइडन की नीति निदेशक जो है ना इसमें से कौन बनी है? तो जिल बाइडन की नीति निदेशक बनी है माला अडिगा, ठीक है ना, माला अडिगा। 2008 में पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा के अभियान में जो है ना ये ऑलरेडी काम कर चुकी है, इस बात को भी आप लोग यहां से याद रखिएगा। दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन, जिसको आप टीईपीसी कहते हैं, यानी कि telecom equipment and service export promotion council, ठीक है ना, इसकी अगर आप बात करते हैं तो इसके अभी रिसेंटली जो है ना वो अध्यक्ष किसे बनाया है? तो इसके रिसेंटली अध्यक्ष बने हैं डियर आपका, उनका नाम होगा संदीप अग्रवाल, यानी कि ए वाला ऑप्शन सही रहेगा। Telecom equipment and service export council जिसको आप लोग बोला कहते हैं, ठीक है। और ये बेसिकली क्या है, जो दूरसंचार उपकरण होते हैं, गवर्नमेंट को जितने भी आपके जो है ना इक्विपमेंट चाहिए होते हैं बातचीत करने वाले, वो मुहैया करवाने का या देने का काम करती है ये। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद पे जो है ना किसे नियुक्त किया है? सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद पे नियुक्त हुए हैं दुष्यंत दवे। इस बात को याद रखना, दुष्यंत दवे नियुक्त हुए जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं आपको। भारत का निम्न में से कौन सा खिलाड़ी 44 दिनों के अंदर सभी फॉर्मेट में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू करने वाला पहला भारतीय, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू करने वाला पहला भारतीय आपका सबको पता होगा इसमें से टी नटराजन। टी नटराजन 44 दिनों के अंदर सभी फॉर्मेट में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू करने वाला पहला भारतीय बन चुका है, ठीक है ना। और नटराजन ने अब तक एक वनडे और तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच जो है वो खेले हैं, ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। ये हैं आपके नटराजन साहब। अगला सवाल आपका क्या होगा कि किस भारतीय निशानेबाज ने हाल ही में राष्ट्रीय निशानेबाजी ट्रायल में पुरुषों के 10 मीटर एयर पिस्टल का खिताब जो है ना अपने नाम किया है, ठीक है ना। तो ये किसने नाम किया है 10 मीटर में? तो सौरभ चौधरी ने किया है। और इसी शायद वजह से जो है ना सौरभ चौधरी का कहीं ना कहीं एफिशिएंसी लग रही है, कहाँ पे विदेश जाने वाली एफिशिएंसी या टोक्यो ओलंपिक में जाने वाली एफिशिएंसी।
हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस ट्रस्ट का नया अध्यक्ष बनाया है? पीएम मोदी ट्रस्ट के अध्यक्ष बने हैं, इसका नाम है सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट। ये याद रखिएगा, सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट है। ये पड़ता कहाँ पे है? गुजरात में पड़ता है, अरब सागर के तट पे। पहले केशु भाई पटेल ट्रस्टी थे, लेकिन अब उनका देहांत हो गया इसी करके ही। यह है सोमनाथ टेम्पल, बेहद सुंदर आपका। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है कि गुजरात सरकार ने हाल ही में ड्रैगन फ्रूट का नाम कमलम फ्रूट कर दिया। ये भी याद रखना, ए वाला ऑप्शन जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। खाने के लिए बहुत अच्छा होता है, इसमें बहुत सारी प्रतिरोधक क्षमता होती है, इस बात को भी आप याद रखिएगा। तो चलो बेटा, मैं इस लेक्चर को अभी समाप्त कर रहा हूं। आपको ये टॉप थर्टी क्वेश्चन मैंने करवाए हैं, बाकी की क्लास जो रिमेनिंग है वो मैं रात को लेने वाला हूं, ठीक है। तो आपको रात मुझसे रात को जुड़ जाइएगा, शाम छह बजे क्लास शेड्यूल कर रखी है। मैं रात को आपको जो है साढ़े नौ या दस बजे मैं पढ़ाने लगूंगा, उससे पहले कोई सर पढ़ाएंगे आपको, ठीक है। तो ठीक है बेटा, आ जाओगे रात को आप लोग। इस क्लास को मैं एंड कर देता हूँ अभी। कैसी लगी क्लास वो भी बता देना, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। राधे राधे डियर।